बिग साइज विंड मील हमेशा सलो स्पीड में चलते हैं और कुछ विंड टरबाइन ऐसे भी है जो 7 मेगावाट तक इलेक्टरिसिटी जनरेट करते हैं कैसे पोसिबल है इस स्पीड में इसके पिछे दो रिजन है 5 मेगावाट विंड मील के टावर की लेंध 413 फीट की होती है जिसमें एक ब्लेड की लेंध 205 फीट होती है तो सबसे पहला चेलेंज है इतनी हाइट पर टावर को मेकेनिकली बेलेंस करना आंधी तुपान से सेकिंड फिंग जब विंड का प्रेसर ज्यादा होगा तो ब्लेड फास्ट रोटेट करने की कोशिज करेंगे तो ब्लेड तूटने के चांस ज्यादा होंगे क्योंकि normal case में जब wind का pressure ज्यादा होता है तो हम blade के pitch angle को control करके wind pressure को कम कर सकते हैं तो इसका एक alternate solution निकाला गया यह बड़े fan rotate करते हैं 20 rpm की speed पर इनके आगे लगा रहता है एक gearbox जो speed को बढ़ा देता है 1200-1800 rpm के बीच में जो generator के लिए sufficient speed है इसके अलवा generator में number of poles को बढ़ा कर 50 Hz की frequency अचीव कर ली जाती है इस formula की help से